5 मई 2023 को लगने जा रहा है साल का पहला महाचंद्र ग्रहण। छह राशि वाले बनेंगे करोड़पति। न केवल इनको मिलेगा भाग्य का साथ, बल्कि जीवन में होगी धन की वर्षा। दोस्तों, साल 2023 का प्रथम चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। ये वैशाख महीने की पूर्णिमा को लगेगा। इस चंद्र ग्रहण के दौरान बहुत सारी घटनाएँ भी होंगी। दूसरी तरफ़ सूर्य ग्रहण, बृहस्पति, राहु केतु की युति भी बनेगी। दोस्तों, ये चंद्र ग्रहण बहुत ही ज़्यादा भयंकर और महाचंद्र ग्रहण होने वाला है। बताया जा रहा है, ये जो चंद्र ग्रहण 5 मई को पड़ेगा, इस चंद्र ग्रहण का प्रभाव 12 की 12 राशियों पर प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष तरीके से पड़ेगा। परंतु 12 में से 6 राशियाँ तो ऐसी होंगी जो इस चंद्र ग्रहण के बाद न केवल करोड़पति बन जाएँगी, बल्कि इनके जीवन में सुख, समृद्धि, धन, दौलत, ऐश्वर्य की वर्षा होगी। 5 मई 2023 को पड़ने वाला चंद्र ग्रहण कब शुरू होगा, कब खत्म होगा, इसका सूतक काल कितनी देर तक होगा, वह कौन सी भाग्यशाली राशियाँ हैं जो चंद्र ग्रहण के बाद अपने जीवन में चमत्कारिक बदलाव देखेंगी। इस चंद्र ग्रहण के बाद 12 की 12 राशियों पर प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कैसा प्रभाव पड़ने वाला है, इसकी संपूर्ण और सटीक जानकारी आपको इसी वीडियो में हम बताने जा रहे हैं। आपको हम इस वीडियो में बताएँगे कि चंद्र ग्रहण के दौरान वो ऐसी कौन सी चीजें हैं जो आपको भूल कर भी नहीं करने चाहिए और चंद्र ग्रहण के दौरान वो कौन सी दो, चार, पाँच मिनट की चीजें हैं या उपाय हैं जिसको अगर आप कर लेते हैं तो आपको आपके भाग्य का साथ अवश्य मिलेगा। दोस्तों देखिए, एक बात का ध्यान रखिएगा, चंद्र ग्रहण के दौरान अगर आप कुछ सावधानियों को नहीं बरतते हैं तो न केवल आपके जीवन भर दरिद्रता पीछे पड़ी रहती है, बल्कि आपका दुर्भाग्य आपके ऊपर प्रबल होता चला जाता है और आप जिस कार्य को भी शुरू करते हैं उस कार्य के बाद आपको हमेशा परेशानी देखनी पड़ती है। लेकिन दूसरी तरफ चंद्र ग्रहण के दौरान किए गए उपाय कभी भी खाली नहीं जाते, क्योंकि यहाँ पर आपको चंद्र देव जी का आशीर्वाद मिलता है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बार चंद्र ग्रहण शुक्रवार के दिन पड़ रहा है। शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी को समर्पित होता है। कहने का मतलब ये है कि इस दिन किए गए उपायों से न केवल आपको चंद्रदेव जी की कृपा मिलेगी, बल्कि माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद भी मिलेगा, जिसके बाद आपके जीवन में धन संबंधित परेशानियां भी खत्म हो जाएंगी और आपके जीवन में आप बहुत ही उन्नति करेंगे। इसीलिए अगर आप भी चाहते हैं कि चंद्रदेव जी और माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके ऊपर, आपके परिवार के ऊपर सदैव बनी रहे, चंद्रदेव जी के आशीर्वाद से आपका भाग्य आपका साथ दे और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन की वर्षा हो, तो पूरी श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ तुरंत वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए जय चंद्रदेव जी, जय माता लक्ष्मी जी। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डालना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों साल 2023 का जो पहला चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है वो वैशाख महीने की पूर्णिमा को लगेगा।
इस दिन पूरे 21 तरीके के शुभ योग बन रहे हैं। कहने का मतलब ये है दोस्तों कि इस दिन चंद्र जो होगा वो कई राशियों में प्रवेश करने जा रहा है। बताया जा रहा है जब भी सूर्य ग्रहण लगता है तो सूर्य ग्रहण के बाद धरती से जुड़ी आपदाएं आती हैं, लेकिन जब चंद्र ग्रहण लगता है तो समुद्र में उथल पुथल होने लगती है। समुद्र में जो पानी होता है वो बहुत तेज गति से बहने लगता है और देखा जाता है कि भूकंप के झटके तक महसूस किए जाते हैं। लेकिन वैदिक ज्योतिष पढ़ाई के अनुसार बताया गया है कि इस बार के चंद्र ग्रहण के बाद 12 में से 6 ऐसी राशियां हैं जिनको अपने जीवन में एक सकारात्मक और चमत्कारिक बदलाव देखने को मिलेगा। इनके जीवन में धन, सुख, समृद्धि की वर्षा तो होगी ही, साथ ही इनके जीवन में चंद्र देव जी की जो कृपा है वो आएगी, जिसके बाद इनका राहु केतु भी इनका साथ देने लगेगा और माता लक्ष्मी जी का भी इनको आशीर्वाद और वरदान मिलेगा। दोस्तों, आपको इस वीडियो में हम बताएंगे कि चंद्र ग्रहण के दौरान आपके जीवन में आपकी राशि के अनुसार क्या बदलाव आपको देखने को मिलेंगे और आपको बताएंगे कि इस चंद्र ग्रहण के बाद 12 में से वो कौन से 6 भाग्यशाली राशियां हैं जिनका जीवन पूरे तरीके से बदले जा रहा है। दोस्तों, इस बार का चंद्र ग्रहण विशाखा नक्षत्र में घटित होने जा रहा है। इस बार चंद्र ग्रहण तुला राशि में प्रवेश करेंगे। माना जाता है कि तुला राशि वालों को इस चंद्र ग्रहण के बाद थोड़ा सावधान रहना होगा, लेकिन इस चंद्र ग्रहण के बाद आपको आपके भाग्य का साथ भी मिलेगा। इसकी जानकारी अभी हम आपको आगे वीडियो में देंगे। इस चंद्र ग्रहण का प्रभाव जो होगा दोस्तों वो कई देशों में पड़ेगा। चंद्र ग्रहण कब शुरू होगा तो बता दें 2023 को लगने वाले चंद्र ग्रहण के समय की बात करें तो ये 5 मई की रात आठ बजकर छियालीस मिनट पर शुरू होगा। इसकी समाप्ति होगी एक बजकर चौवालीस मिनट पर, यानी जो चंद्र ग्रहण की कुल अवधि होगी वो लगभग 4 घंटे की होगी। चंद्र ग्रहण का जो सूतक काल होगा वो 9 घंटे पहले ही शुरू हो जाएगा, मतलब कि 5 मई को चंद्र ग्रहण का सूतक काल ग्यारह बजकर छियालीस मिनट सुबह को शुरू हो जाएगा। अब आपको इस दौरान कुछ ऐसी गलतियां हैं जो भूल कर भी नहीं करनी है, वरना आपका दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा रहेगा और आपका पीछा कभी नहीं छोड़ेगा। जैसे इस बात का ध्यान रखिएगा कि चंद्र ग्रहण के दौरान ना तो खाना बनाया जाता है और ना ही खाना खाया जाता है। दूसरा, जैसे ही चंद्र ग्रहण का सूतक काल मतलब ग्यारह बजकर छियालीस मिनट पर का सूतक काल शुरू होता है तो गर्भवती महिलाओं को इस बात का विशेष करके ध्यान रखना होगा कि कैंची, छुरी, सुई जैसी चीजों का इस्तेमाल भूल कर भी नहीं करना है। तीसरा, हमारे शास्त्रों में बताया गया है ना तो चंद्र ग्रहण के सूतक काल में और ना ही चंद्र ग्रहण के दौरान बच्चों और गर्भवती महिलाओं को घर से बाहर नहीं जाना चाहिए। चौथा, इस बात का भी आपको विशेष करके ध्यान रखना होगा कि चंद्र ग्रहण का सूतक काल ग्यारह बजकर छियालीस मिनट पर शुरू हो जाएगा, तो इस दौरान घर में लड़ाई झगड़ा, ग्रह कलेश बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, वरना आपके घर की बरकत और उन्नति इस चंद्र ग्रहण के बाद बिल्कुल ही रुक जाएगी। और चंद्र ग्रहण के दौरान आपको इस बात का विशेष करके ध्यान रखना होगा कि मंदिरों के पट को पूरे तरीके से बंद कर दीजिएगा और कई लोगों को जैसे चंद्र ग्रहण के दौरान निकलना पड़ता है घर से, तो इस बात का विशेष करके ध्यान रखिएगा कि चंद्र ग्रहण के दौरान जब भी आप निकलते हैं तो दोस्तों किसी भी जानवर को बेवजह मत सताइएगा, वरना जो चंद्रमा आपकी कुंडली में होगा वो नीच राशि में चला जाएगा, जिससे आपको दुर्भाग्य झेलना पड़ेगा। अभी तक हमने आपको बताया कि चंद्र ग्रहण के दौरान वो कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो आपको नहीं करनी चाहिए। अब आपको बताएंगे कि वो कौन सी छह भाग्यशाली राशियां हैं जिनका जीवन इस चंद्र ग्रहण के बाद पूरे तरीके से बदलने जा रहा है। लेकिन आपसे निवेदन है कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो तुरंत इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए, सबसे पहली राशि जो इस चंद्र ग्रहण के बाद सबसे ज्यादा प्रभावित होने जा रही है वो है मेष राशि। मेष राशि वालों के बारे में बताया जा रहा है कि न केवल आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुलेंगे, बल्कि आपके जीवन साथी के माध्यम से भी धन का लाभ आपको हो सकता है। मेष राशि वालों के जीवन में उनको भौतिक सुखों की प्राप्ति होगी ही होगी, नौकरी में प्रमोशन भी मिल सकती है, व्यापार में वृद्धि के साथ आपने जो मार्केट में पैसा डाला था, शेयर मार्केट में जो पैसा लगाया था, वो दो गुना, दस गुना, बारह गुना, पंद्रह गुना हो सकता है। तो पैसों में आपको वृद्धि देखने को मिलेगी इस चंद्र ग्रहण के बाद। इस बात के पूरे के पूरे योग बन रहे हैं। अब जानते हैं कि चंद्र ग्रहण के बाद आपको क्या थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। आपको इस बात का विशेष करके ध्यान रखना है कि आपका एक्सीडेंट वगैरह हो सकता है, तो आपको बस थोड़ा गाड़ी वगैरह थोड़ा ध्यान से चलाना है। वैसे कोई ज्यादा घबराने की बात नहीं है, चंद्रदेव जी की कृपा आप पर बनी रहेगी, भाग्य भी आपके साथ ही रहेगा। इस चंद्र ग्रहण के बाद दूसरी राशि जो सबसे ज्यादा लाभान्वित होगी वो कन्या राशि है। कन्या राशि वालों के जीवन में धन के योग बन रहे हैं, विदेश यात्रा पर जाने के भी योग बन रहे हैं, अटका हुआ पैसा भी मिलेगा, कोर्ट कचहरी में जीत हासिल होगी, विरोधी आपके सामने घुटने टेक देंगे, राजनैतिक लाभ होगा, व्यापार में सफलता प्राप्त होगी, मान सम्मान में वृद्धि होगी, भौतिक सुखों के साथ धन प्राप्ति के सारे योग बन रहे हैं। नौकरी के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो नौकरी भी आपकी लग जाएगी। इस चंद्र ग्रहण के बाद अगर आप प्रत्येक सोमवार को किसी भी शिवालय में जाकर मुख उत्तर की ओर करके अगर एक लोटा जल किसी भी शिवलिंग पर चढ़ाना चालू कर दें तो इससे महादेव जी की कृपा आपको मिलेगी और आपके जीवन में सब कुछ शुभ होना शुरू हो जाएगा। तीसरी राशि बता दें वो है तुला राशि। तुला राशि वालों को बता दें इस चंद्र ग्रहण के बाद आपको काफी अच्छा फायदा हो सकता है, जहां पर आपके जीवन में आपके गुरु जो होंगे वो बृहस्पति के पांचवें भाव पर जाएंगे। दूसरी तरफ बताया जा रहा है कि चंद्रदेव जी के गोचर के बाद आपके जीवन में अनेक प्रकार की सफलताएं आपको प्राप्त हो सकती हैं। व्यापार में वृद्धि तो होगी ही होगी, लाखों करोड़ों धन पाएंगे, ये योग बन रहे हैं। अगर आप कर्ज के माया जाल में फंसे हुए हैं, उस माया जाल से आप बाहर निकल कर चले आएंगे।
आपके जीवन में सुधार तो आएगा ही। अगर आप जो नया घर खरीदने के बारे में सोच रहे हैं तो नया घर भी आपका हो जाएगा। इस चंद्र ग्रहण के बाद अगर प्रत्येक मंगलवार को आप किसी भी हनुमान मंदिर में जाकर वहां पर हनुमान जी के सामने एक चमेली के तेल के दीपक को जलाते हैं तो उससे हनुमान जी की कृपा तो मिलेगी ही, साथ ही आपका मंगल ग्रह बड़ा मजबूत हो जाएगा, जिसके बाद किसी भी कार्य को शुरू करेंगे तो उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। चौथी खुशनसीब राशि है वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों को व्यापार में लंबा फायदा होगा। नौकरी में प्रमोशन मिलने के योग बन रहे हैं। सहकर्मियों का साथ भी मिलेगा। नया व्यापार डालेंगे तो उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। वैवाहिक जीवन सुखमय रहेगा। अब आप लोग जो कष्ट से बहुत दिनों से परेशान हैं, उस कष्ट से आपको मुक्ति मिलेगी। इस चंद्र ग्रहण के बाद वृषभ राशि की जो महिलाएं हैं उनको थोड़ा संभल कर रहना होगा। अपनी वाणी पर आपको नियंत्रण रखना होगा। आपकी बहसा बहसी हो सकती है, लेकिन ज्यादा परेशान मत होइए, भाग्य आपके साथ ही रहेगा। पांचवी खुशनसीब राशि है सिंह राशि। अगर आप सिंह राशि के हैं तो दोस्तों ना केवल आपका भाग्य अब आपका साथ देगा, आपकी बंद किस्मत के ताले को अब चाबी लग जाएगी। नौकरी में तो प्रमोशन होगी ही होगी, नई नौकरी भी लग सकती है। धन संबंधित आप कई निर्णय लेंगे, लेकिन वो आपके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद साबित होंगे। संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। घर से लड़ाई झगड़ा, ग्रह कलेश खत्म हो जाएगा। धन आने के सारे रास्ते खुलेंगे। अगर इस चंद्र ग्रहण के बाद आप प्रत्येक बृहस्पतिवार को एक लोटा जल किसी भी पीपल के पेड़ को देना चालू कर दें तो इससे आपका राहु केतु आपके साथ हो जाएगा और आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करेंगे। आखिरी खुशनसीब राशि है दोस्तों कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के बारे में बताया जा रहा है, धन, सुख, वैभव में वृद्धि होगी। आपके जीवन में कोर्ट कचहरी में चल रहे मामलों में जीत हासिल होगी आपको। नौकरी के साथ साथ अब आप दूसरी जगह भी पैसा लगाएंगे और उसमें आपको सफलता भी मिलेगी। तो दोस्तों ये थी चंद्र ग्रहण से संबंधित संपूर्ण जानकारी और वो कुछ खुशनसीब राशियां जिनकी किस्मत इस चंद्र ग्रहण के बाद खुलने वाली है। यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे एक लाइक करके अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में जरूर से शेयर कर दें। कमेंट बॉक्स में जय चंद्रदेव जय माता दी लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। आपकी राशि क्या है नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर से बताइए। आगे भी ऐसे वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले बेल आइकन को दबा लीजिए। जल्द मुलाकात होगी किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।